हेलो दोस्तों, simple foodie चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाया हूँ स्वादिष्ट दानेदार HALVAI STYLE में MILK CAKE की रेसिपी। MILK CAKE बनाना बहुत ही आसान है। MILK CAKE बनाने के लिए बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स लगते हैं। MILK CAKE को दूध को गाढ़ा करके बनाया जाता है। तो चलो शुरू करते हैं MILK CAKE बनाना। MILK CAKE बनाने के लिए हमने लिया है दो लीटर फुल क्रीम मिल्क, दो टेबलस्पून घी, थ्री फोर्थ कप शुगर, एक मटर के दाने जितना एलम, इसे फिटकड़ी भी कहते हैं। इसके बदले आप लेमन जूस या सिट्रिक एसिड भी ले सकते हैं, और वन फोर्थ टीस्पून इलायची पाउडर। एक हैवी बॉटम स्टील की कढ़ाई लेंगे, इसमें दो लीटर फुल क्रीम मिल्क डालेंगे और हाई फ्लेम पे उबालेंगे। इसे आधा होने तक उबालना है। दूध का एक उबाल आए तब तक बाकी की तैयारी कर लेते हैं। चलो पहले फिटकरी का पाउडर कर लेते हैं। इसके लिए एक मटर के दाने जितनी फिटकरी लेते हैं और इसे खल दस्ता से फाइन पाउडर कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये फाइन पाउडर हो चुका है। अब इसे साइड में रख देंगे। अगर आपके पास फिटकरी नहीं है तो एक टेबलस्पून लेमन जूस को दो टेबलस्पून पानी के साथ मिलाकर भी डाल सकते हैं। हमने केक जमाने के लिए एक छोटा सा पतीला लिया है। आप कोई भी टोप या केक टिन ले सकते हो। अब इसमें थोड़ा घी डाल के अंदर से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। हमारा केक जमाने का बर्तन रेडी है। दूध का एक उबाल आ चुका है। अब इसे कंटिन्यूस चलाते रहना है। इस बात का ध्यान रखना है कि कढ़ाई के तले पर दूध चिपकना नहीं चाहिए। थोड़ा भी जलेगा तो MILK CAKE का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। दूध को आधा करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। आप दो बर्तन में आधा आधा करके भी उबाल सकते हो। हमारा दूध गाढ़ा हो रहा है। आप देख सकते हो मलाई के दाने बन रहे हैं। थोड़ी देर और चलाते रहेंगे। हमारा दूध अब रिड्यूस होके वन थर्ड हो चुका है। गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और इसमें फिटकरी का पाउडर जो हमने बनाया था वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे कुछ सेकंड के लिए बिना चलाए छोड़ देंगे। इससे कर्डलिंग अच्छी होती है। लगभग आधी मिनट हो चुकी है। अब इसे हम और चलाते रहेंगे। हमने यहाँ फिटकरी डाली है, आप लेमन जूस भी डाल सकते हैं। ज़्यादातर हलवाई लोग फिटकरी डालते हैं, इससे MILK CAKE दानेदार होती है। इसको चलाते रहना है और लगभग 10 मिनट पकाना है, जब तक ये गाढ़ा और दानेदार हो ना जाए।
देखो, अभी ये गाढ़ा हो रहा है और दानेदार लग रहा है। अब इसमें शुगर डालेंगे। हमने थ्री फोर्थ कप शुगर ली है। आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। पहले थोड़ी शुगर डालेंगे, इसे मिक्स करेंगे, ये पिघल जाए और मिक्स हो जाए, तब हमारी बाकी बची हुई शुगर डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इस बात का ध्यान रहे, गैस स्लो ही रखना है और एक साथ शुगर नहीं डालनी है, नहीं तो ये मिक्सचर और पानी अलग हो जाएंगे। अब इसमें वन फोर्थ टीस्पून इलायची पाउडर डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। इसको चलाते ही रहना है, अगर थोड़ी देर भी छोड़ देंगे तो ये चिपकने लगेगा और जल जाएगा। जैसे ही ये मिक्सचर गाढ़ा और बबली हो जाए, इसमें एक टेबलस्पून घी डालेंगे। इससे MILK CAKE सॉफ्ट होती है और तले पे चिपकती नहीं है। इसे थोड़ी देर और चलाएंगे, फिर एक और टेबलस्पून घी डालेंगे। इसमें सब मिला के दो टेबलस्पून घी डालेंगे। इसे तब तक पकाएंगे जब तक ये मिक्सचर कढ़ाई छोड़ना स्टार्ट कर दे। आप देख सकते हैं ये मिक्सचर कढ़ाई छोड़ रहा है और जमने वाली कंसिस्टेंसी पे आ गया है। अभी गैस बंद कर देंगे और तुरंत ही केक जमाने के लिए जो पतीला हमने ग्रीस किया था उसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसे चम्मच से लेवल कर लेंगे और ढक्कन लगाकर कवर कर देंगे। अभी इसको एक टॉवेल में अच्छी तरह पैक करेंगे और पाँच से छः घंटे तक जमने के लिए साइड में रख देंगे। इसे टॉवेल में पैक करने से कलर अच्छा आता है क्योंकि टॉवेल हीट को पकड़ कर रखता है। छः घंटे हो चुके हैं, हमारा MILK CAKE जम के तैयार है। इसे टॉवेल से निकाल देते हैं। चाकू की मदद से MILK CAKE को बर्तन से अलग कर देंगे, पतीले को उल्टा करेंगे और थोड़ा ऊपर से मार के इसे अलग कर देंगे। अगर आपका केक पतीले से अलग नहीं हो रहा है तो इसे गैस पे हल्का गर्म करके निकाल सकते हैं। अब हमारे MILK CAKE को पीसेस में कट कर लेंगे। हमारी स्वादिष्ट हलवाई जैसी MILK CAKE तैयार है। अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए।